तो हेलो गाइज कैसे हैं आप लोग आज आपका भाई आज चुका फिर से मटन खाने के लिए और आज मेरा मटन खाने का जो है मन बहुत ही ज़्यादा कर रहा था तो हम अभी यहाँ पे बहुत ही आदमी से पूछे तो वो बोले किया मन पसंद होटल जाईए वहाँ पे आप को अच्छा से मटन को खिलाया जाएगा और वहां का मटन जो है बहुत ज्यादा फेमेस है तो हम भी आज चुके हैं मन पसंद होटल आप देख सकते हैं यहां का मटन को टेस्ट करेंगे यहां के फूड को एक्स्प्लोर करेंगे और आप तक टेस्ट को पहुंचाएंगे त तो इसमें ऐसा क्या डालते हैं जो आपके यहां इतना आदमी खाने के लिए आता हैं म draw को पियांज लासुन पैस्ट आधी पैस्ट धनिया पैस्ट जीरा पैस्ट मिल्टीपेस्ट गरजममसोला उसके बाद करवाते देंखर आदा गटा के लिए चोड़ देते हैं ईसको आ पर जाता है मटन तब कस्ट्रम मांगता तो उसको खाना देते हैं जब अच्छे तरीके से शीच जाता उसके बाद आप खाना को देते हैं जब इसके पहले मैं चलाता था मैं सिर्यव हो गया था मेरे बाद मेरा बादा लड़का चलाया उसके बाद ऊच्छोटा लड़का चला रहा है आपका पतिएर ठीक नहीं रहाता इसके कारण आपके लड़के चलाते हैं धुश्य दुकान को जी अभी आप ही चला रहे हैं अभी लरका कहीं गया हुआ है पंसंग में इसली हम चला रहे हैं यहां का मतन का रत होता है है यहां का मतन का रत दो 250 मतन ब॥र पैर चावल 120 रुप्य 20 रूप्य में की20 मतन और ता सब्सक्राइब अच्छी बात यह है पिछ पर यह ज़ादा एज हो चुका है फिर भी यह मतलम मटन खिलाते हैं वो भी इतना अच्छे से खिलाते हैं एक बाडा मटन को दिखा दीजिए थोड़ा सा कैसा तरन है और यह आप मटन देख सकते हैं हांडी में यह मटन और बना हुआ है और मटन देखने में वाके में बहुत ज़्यादा क्रेश्पी है वहत ही टेश्टी है और यह कितना जाके दार लगड़ा है इसमें हमको रस्ट का दिखी ने रहा है बहुत कम मतlardan मार्स है और यह दूसरे हन्डी में बना हुआ है कितना ज्यादा केश्पी लगड़ा और बहुत ही अच्छे तरीके से इसको पकाया गया है इसमें पॉनिका यूज किया है क्या नहीं किया है तो अभी फिलाल जो है अभी जो है मोर्निंग का टाइम है और अभी खाने के लिए बहुत ही कम आदमी आया हुए है लेकिन ज्यादा माता में प्याज यहां पे कटके रखा हुआ है और इधर आप देख सकते हैं इधर जो है और फिलाल आप नो यह आप थ Дिखा दिजिए यह चिकन है यह चिकन है चिकन का रेट क्याione mulheres और बहुत है तीन पीज अरपीड चावड उर्boys चावल और जी बड़ पेट जि और और ऀधर क्या यह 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 कंसाससे यह रेहू का फ्रीश देखिए मुड़ा अच्छा यह रिहू का फिस है कैसे खिलाते हैं आप इसको सत्तर रुप्या मुड़ा सो रुप्या सत्तर रुप्या मुड़ा और सो रुप्या में सो रुप्या में मुड़ा चावल सो रुप्या मुड़ा चावल सत्तर रुप्या दो पिस मचली और चावल सत्तर रुप्या म तो इसको थोड़ा सफ चला के दिखाईए किटना मस्थ है यहाँ का गड़े भी वाक्त बहुत अच्छा है और सुगंद इसमें से बहुत ही मस्था रहा है बहुत टेश्टी लगग रहा है देखने में तो यहाँ पर देख सकते हैं आप बहुत ही मज़े से यह खाड़े हैं यह बात है है तो आप अभी क्या खा रहे है मतन कहारा है मतन ओर चावल मतनसक्क कैसा लग रहा है सोअध सुट गोन हे बहुत बढ़ khore सेया और नामि जामी दुकान है कब से खार है आप हाप कर्वीय है से एक सर खुकी यहां तेच करेंगे और आप तक देस्ट को पहुंचाएंगे तो चलिए हम अपने लिए भी मटन लगबा लेते हैं और टेस्ट करते हैं पियम मिरे लिए मतन लगड़ा है और यह मटन जो है पहले यह मटन को आप किया किजेएह मटन को कई सब्सक्राइब नदेख सकते हैं मेरे लिए यह मटन जो है और हमको मतन कहने का आज बहुत ही ज्यादा मन कर रहा है तो यह मतन देखने में बहुत ही ज्यादा मस्त है और यहां यह मेरा मतन जो हो चुका है और रस जो है कितना गाड़ा गाड़ा दिख़ड़ा है यहां पर जो है बहुत ही ज़्यादा गर्म है छूने से ही पता चल रहा है बहुत ज़्यादा गर्म है और यह चावल का क्वालिटी दे सकते हैं कितना अच्छा क्वालिटी है यहां के चावल का बहुत ही ज़्यादा म छुए उके मेंसे हम थोड़ा सा ले लेते हैं ग्रेवी रवार लेकर क्या खाएंगा की बार लेटे हैं यह देखिया ऑगए अपना मतन और ज्रीवी क क्ल़ सह पहले ग्रैवी को टेस्ट करते हैं का बहुत ही जादा हमको बूख लग चुका है इसी लिए हम आज मटन के तलास में निकल चुके थे वाकिम जो है इतना अच्छा टेस्ट है यहां का हम बता ने सकते आपको इतना ताइप करें यहां के मटन का उतना क्यम है क्योंकि यहां के जो ओनर हैं वो काफी बूड़े हो चुके हैं और बहुत दिन से यहां पर हो मटन खिला रहे हैं इस सहर को तो यहां अब थोड़ा सा हम प्रीष को टेस्ट कर लेते हैं इसमें जो गुद्धा है यह जो है यह कितना सिजा हुआ है और कितना मस्त लग रहा है इसमें थोड़ा सा ऐसे करने और पूरा देखें छूट जा रहा है और काफी ही मज़ेदार है यह तो यह हम पीस ले चुके आप देख सकते हैं यह पीस आ गिया और यह अपना पीस और थोड़ा सा चावल और ग्रेवी के साथ टेस्ट कर लेते हैं बहुत ही मस्थ बहुत से स्वाधित है और ज्टरा लेसूद आ रहा है इसमें थोड़ा घड़ा अच्छा रहा है इतना कम प्राइस में अच्छा क्वालीटी और चावल तब देखी सकते हैं कितना मुश्ट है बहुत ही अच्छा लगा तो चलिए हमको जल भूग तो बहुत जोड से लगा है इसलिए हम माटन को जल जल ख़त्म करेंगे उससे पहले आपको यहां का अड्रेस बता देते हैं यह जो है आप साहरसाज डिस्टिक्ट में यह पर प्लेस परता और स त्यारपूर इस्टेशन रोड में ही आपको यहाँ पे मनपसंद होटल मिल जाएगा और यहाँ पे आके आप मनपसंद पीस लेके खा सकते हैं कम प्राइस में अच्छा टेस्ट के साथ तो चलिए इसी वीडियो को हम यहीं पे समाप्त करते हैं और आपसे मिलते हैं कल अगले नेक्स्ट वीडियो में अच्छे प्लेस के साथ अच्छे टॉपिक के साथ